प्रोग्राम जन जन की बात में आप सभी का स्वागत है आज एक मुद्दा एक मुद्दा क्या कहूं मुकतार अंसारी का जो मुद्दा है वो कल रात से ही मीडिया में चाया हुआ है कहीं तरीके के बयान सामने आ रहे हैं कहीं दो धड़े हैं जिनके अलग अलग सोच है बटी हुई सोच है कुछ लोगों का मानना है कि मुकतार अंसारी की जो मौत हुई वो सही हुई लेकिन कुछ लोगों का मानना है कि ये बिलकुल गलत हुई और ये एक साजिस थी तो मैं आपको बता दूँ आटाइस मार्च की रात तकरीबन 11 बजे इस खबर की पुस्टी होती है कि तकरीबन साड़े आठ बजे अस्पताल में इलाज के दौरान मुक्तार अंसारी की मौत होती है अलाकि लंबे वक्त से मुक्तार अंसारी बीमार चल रहे थे और कल से पहले भी वो 2-3 दिन पहले भी अस्पताल में भरती हुए थे तकरीबन 14 गंटे उन्हें आईसियू में भी रखा गया था और जब उनकी हालत नॉर्मल हो गई वो ठीक हो गई उसके बाद उन्हें बापस से बांदा जेल में भेज दिया गया लेकिन अब जब मुक्तार अंसारी इस दुनिया में नहीं रहे माफिय मुक्तार अंसारी जो है अब उनकी मौत हो गई है तो अब तमाम तरीके के सवाल उठ रहे हैं तो इसी मुद्दे पर आज मेरे साथ चर्चा करने के लिए मौजूद है नाजिया इलाई खान जी सुप्रीम कूर्ट की अधिवक्ता हैं बहुत-बहुत स्वागत है मैडम आपका जी सबसे पहले तो मैं आपसे यही जानना चाहूँगा कि जो माविया मुक्तार अंसारी था उसे लेकर विपक्ष लगातार बिलख रहा है रो रहा है जी हम लोग ना एक कहावत बोलते हैं मर गया मर्दूद जिसका फातिहा न दरूद और कॉंग्रेस से ले करके समाजवादी पार्टी से ले करके यह जितने भी लोग है आवेसी यह जितने भी लोग है या मदनी यह हमेशा आतंकी गंगई बैंक्सकर टेररेस्ट जुठाद कि इनकी मौत पर और इनके पकड़े जाने पर मातम करते ही और मुझे ऐसा लगता है कि आपके चैनल के मातम से मैं आवेसी को एक कजेशन देना चाहूंगी बाहर से काहें चीख रहा है वाला कोट पहन करके सर्वुच्य नियाएपाली का क्यों नहीं चला जाता है वरा निय सबस्के लिए खुला है सर्वुच्य नियाएपाली का सबसे खुला है अगर उत्रपरदेश की हाई कोट ने उसके बेटे को जनाजे की नमाज में खड़े होने से मना किया है और किसी सुबूतों के आधार पर ही मना किया होगा अब उसके बेटे ने सुप्रेम कोट और यूपी के गैंस्टर एक्ट भी रजिस्टर्ड थे 65 मुकद में दरसे में मैं मैं कंप्लीट कर दो साथ जो साथ केसे थे वह यूपी गैंस्टर एक्ट के हिसाब से रजिस्टर्ड थे आठ केसे में कंविक्शन था उसको और 65 पूरे इंटायरली ते वह 65 थे जिसमें मडर था जिसमें फिड्नापिंग था जिसमें लैंड माफिया था जिसमें बंगोली बारूत का केस था मतलब ऐसे केसे जो मुकार अंसारी को डारीपली जोड़ते हैं बिल्कुल जिहादी औ और चंगजु और आतंगवादी से और ऐसे वियती ऐसा वियती जो पाज़ ये ले रहा एसा वियती तो समाजवादी पार्टी इसा बीट पर्देश ने तक अधर परदेश के घर को और जितने भी संपसा हिंदु धरम के जो घर हैं उनको ललका रका पर आज उसकी मौत पर रमजान के महीने में निकल गए हैं ये लोग मुहर्म का मातम करने के लिए देखिए मैं बोलना चाहूंगी कि भारत ने क्या नहीं देखा आज आख में आसू आ जाता है जब उन बातों को हम याद करते हैं भारत ने देखा के बुरहान को शहादत दे दिया गया और यही यही आवेसी जैसे लोग बुरहान जैसे आतंकी और जहादी को शहादत देते थे और शहीद गोशित करते थे भारत ने अवजल गुरू की फासी पर मातम करते थे और शर्मिंदा होते थे और नारा लगाते थे सरवचे नयाई पालिका के बाहर कि अवसल हम शर्मिंदा है तेरे फातल जिंदा है। यही यही असददीन ओवेसी डेमुक्रेशिय टेम्पल के अंदर पार्लिमेंट के अंदर कहता है और 2030 में कहा है कि 20 और मुसल्मान मेंबर और पार्लिमेंट होते तो अफजल गुरू को फासी ना होती अजमल कसब जैसे आतंकी और टेर्रेस्ट पर जिसने हजारों लोगों की जान ले ली जिसने कई माओं की गोथ सुनी की जिसने कई महिलाओं के संदूर उजाड़े कई क गिए वार रफ काम्ग्रेसि की सरकार ने उसको मुसल्मान पॉलिक वकील दिया गया ताके उसके जदबात समझ सके वारे वा कॉंग्रेस की सरकार, कमलेश दिवारे की हत्या करने वाला उसके लिए जमायतो लुलमाई हिन में तिजोरी खौल दिया, एमदाबाद में टेररिस अटैक होता है, बॉम ब्लास्ट होता है, उसके लोगों के लिए जमायतो लुलमाई हिन अपना तिजोरी खौल देत कि यही भारत ने देखा याखूब मैम्न के जनाजे की नमाज में पहलाब बन कर के मुसल्मान जाते है जनाजी की नमाज पढ़ते है यही भारत ने देखा कि उसामा बिल्लादेन की जनाजे की जमाद खड़ी होती है कश्मीर में और अब्दुल्लाव और मुफ्ती परिवार के नेकरत में इतने बड़े-बड़े जिहादियों की जमाद खड़ी होती है और उसको शहीर बोला जाता है अब आप बताएं कि इसे अपने चर अपरादी का कोई मजब नहीं होता लेकिन जब इस तरीके के अपरादी की बात आती है एक इतना बड़ा गैंक्सर जिसके उपर तमाम मुकदमे दर्ज हैं आठ मुकदमों में सजा हुई दो में उम्रकैद की सजा भी हुई और आपको अगर यादो कृष्णा नंद राय का केज 400 राव फाइरिंग की गई थी और जब उनका पोस्ट मॉटम हुआ था तो उसमें उनके सरीर के भीतर से 67 गोलिया निकली थी और आज इनके लिए परवर्दिकार से दुआ की जा रही है डॉक्टरों की रिपोर्ट जुटलाई जा रही है पोस्ट मॉटम की कोन करेगा अख्येश नहीं करेगा तो कौन करेगा रहुल बाबा नहीं करेंगे तो कौन करेंगे का हम भूल जाए कि अपने पार्टी का नाम रखा है इतिहाद नहीं है क्या हम साथू स्कॉर्टर भूल जाए कि हम एमर्जेंसी भूल जाए कि लाल बहादुर शास्तरी जी के पोस्ट मॉटम का इंकार किस ने किया था इंद्रा गांधी जी ने किया था हम कैसे भूल जाए इतने बड़े महान वे अत्ति के पोस्ट मॉटम का इंकार डिनायल मू अब भारत की जनता और भारत के शिक्षक मुसल्मान तुमको नहीं बरदाश्ट करेंगे तुम्हारा मुखड़ा उतर चुका है तुम यह जिहादियों के सपोर्ट में हमेशा कड़े हुए हो जी तो जिस तरीके से जो है अब मैं एक चीज और पूछना चाहूंगा आपसे कि कहीं खुशियां भी मनाई जा रहे हैं मुक्तारंसारी का जो मोध हुई उसके बाद कृष्णा नंद्राय की जो है पतनी का भी एक बयान सामने आया जिसमें उन्होंने मोधियोगी का नाम लि मुक्तार आंसारी के बिद्धैन पूरा प्रावधन है वह जाना साथ हैं तो बह्त प्वत पड़यों कर पिसन सब्सक्रांगा जयां करते हैं रही बात प्रत में। लोग मोहबद करते जो इस राष्ट से मुहपत करते हैं जो इस भारत को अपनी माता मानते हैं वो ऐसे ऐसे दंगई और जिहादी के मरने पर खुश्या को मनाएंगी यहाद के नाम पर भारत के लोगों का सर्त्रम से जुदा करते हैं और अपनी पूरी टीम बनाते हैं अगर ऐसे लोगों को अलाह तबारक ताला रमजान में उसकी रूह न चोड़ लेता है और उसको खबर में धकेल देता है तो इससे बड़ी बात और क्या हो सकती है यह तो बहुत अच्छी बात है इविन आज भी मैं डेट तो गेदर कर रही हूं मैं भी डिनर पर बैट रही ह अगर भारत दीरे दीरे साफ हो रहा है और उन नुकला भारत अभियान का मतलब प्लास्टिक पॉलिफी नहीं है या गार्वेज नहीं है ऐसे जहादी डंगई को कब रिस्तान तक पहुचना भी बहुत जावरी था तक आप यूपी में देखिये जो अकलेश लादव आज इसे क्रिमिनल के फक्ष में बात कर रहा है कल तक वो अपने बाब को जलील करता था और पिता ऐसे थे जो महिलाओं के लिए इतनी अभधर तिप्रिया करते थे लड़किया इतनी टाइट जीन्स पहनेंगी तो मल तो मन तो मचले गाई ना पुर्शों का तो ऐसे यादव परिवार नहीं चाहती है यह भी बयान था उनका के लड़कों से गलती हो जाती है मुलाहिम सिंह यादव का और देखिया अंसारी परिवार हमेशा से भारत के उपर धाब होगी की कोशिश किया है दस साल हमीर अंसारी साहब उप्राश्ट पती रहे और जब उप्राश्ट पती से वह पूर्व उप्राश्ट पती हुए और उन्हें क्यामरा के सामने बैठकर क्या बोल दिया भारत मुंसल्मान सुरक्षित नहीं है और लोग दुआई दे रहे हैं नाजिया जी के जिस परिवार से जो इतना रसूकदार परिवार रहा है जिस परिवार से ने देश को पराश्ट पती दिया शहीद या स्वतंत्रता सेनानी दिया उस परिवार के जो चस्मों चिरागी कह लिजे मुक्तार अंसारी को न्याय नहीं मिल रहा है जो लोग अन्याय के देवता रहे हैं वो लोग आज न्याय की बात कर रहे हैं कोट में जाने की बात कर रहे हैं आई कोट से सुप्रीम कोट तक दोड़े दोड़े घुम रहे हैं इन लोगों को मतलब यह जब सीशे के सामने खड़े होते होंगे तो कि इन लोगों को शर्म नहीं आती होगी खुद को देखने में देखिए लोग सबाइ एलेक्शन कमिशन की तरफ से घोशना हो चुकी है है फॉस्ट नॉमिनेशन हो चुका है सेकंड नॉमिनेशन होने वाला है 24 घंटे के अंदर मुसल्मान वोड बैंड की राजनीती कॉंग्रेस हमेशा से करता आया है 77 साल से अखलेश यादव की सरकार भी ठीकी थी उतरपरदेश के मुसल्मानों से तो यह लोग अब सोच रहे ह है मुक्तार अंसारी की नैच्राल डेथ उसको हम लोग कैसे भी करकर के थोड़ा सा गोंती फेक करके हम यह बना दे के भाई कैसे कस्टोडी में इसका डेथ हो गया तो घरवाले के पास प्रावधान होता है आप उसका पोस्ट मॉटम करा है आप नियायपालिका जाए आप स पहीने के अंदर आपको पूरा रिपोर्ट सब्मिट करना है यह जो आरोब लगा रहे हैं मुक्तार अंसारी के परिवार वाले और और बाकी के जिदने भी विपक्षी दल है और याड़क परिवार और गांधी परिवार ना इसमें कोई सच्चाई है तो एक महीने में दू की पार्टियों को जिता देगा मुसलमान 14% कहा जाता है पर 72 को अगर तोड़ा जाएगा तो अवेसी के साथ आएगा और यह जितने भी सब विपक्षी दल परिशान हो रहे हैं मुसलिम वोट के लिए मात्र मात्र 2 करोड के लगभग मुसलमान इनके पास आएगा बोरी मु मुसलमान इनको वोट नहीं देगा 72 फिर्खा में सर्फ दारुल उलूम द्योबन जमाद इनके पक्ष में खड़ा होता है इसके लावा कोई भी फिर्खा इनके पक्ष में खड़ा नहीं होता है दूसरी चीज़ मैं आपको बता देना चाहती हूँ तो यह अवेसी से लेकर करके मदनी से लेकर के बुकारी से लेकर के मुत्वार अंसारी से लेकर के यह जितने भी है दो इतनी डायाबॉलिक प्रिमिनल और जिहादी माइंड को लेकर के भारत में अपना सिक्टा जमानी की कोश़श में लगे हुए हैं यह अल-कुरान फॉलो करने वाले नहीं है यह जुन्नते रुसूल फॉलो करने वाले नहीं है यह प्रॉफिट मौमस अल-ल्ला अल-कुरान को फॉलो नहीं करते हैं यह अश्रकुल मखलुकात खुद को नहीं मानते हैं यह मौमिन और मौमिनात खुद को नहीं मानते हैं मैं रम्जान के महीने में बोल रही हूँ और अभ सबसे पहले होली और दिवाली बंदरवाई गई तोड़ा गया था मंदिरों को तोड़ा गया था आप और वेसी को पड़ रहे हैं और सब को ललकारता रहता है सब को बहता रहता है मुसल्मान युवाओं की जिंदगी बरबाद करने का सबसे बड़ा ठेका अवेसी ने लेकर के रखा है जिछी साब जी सिझे बैरिस्टर भी हैं लंदन से पढ़के आए तो कहीं ने ये बात समझ नहीं आती का 21 सताब्दी में 16 सताब्दी आप इतियास को नहीं दोरा सकते कि जो आपने 16 सताब्दी में किया वो 21 सताब्दी में भी आप कर लेंगे ये चीज बैरिस्टर साब को नहीं समझ आती ये चीज समझ में अब आ रही है न दस साल से जब भारत का नौजवान जब इस राष्ट से महबत करने वाले यूगा जब खड़े होकर ये कहते हैं कि एक विधान और एक समझ विधान जब भारत का नौजवान भारत माता की जैखा नारा लगता है जब भारत का नौजवान ये कहता है कि हम भारत की सिविलाइजेशन से चलेंगे हम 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 अपने civilization को छोड़ेंगे नहीं इसलिए तो अवेसी को परिशान ही हो रही है। अवेसी ने सदाएं दी थी। बहरत नोजवान को के मज़ित जाओ पब मत जाओ डिसको मत जाओ दारू मत प्योओথ हयालंसला और हयालंकिला की सदाएं सुनो और मजजध जाओ। लग गया अवेसी साहब औरतों से घिन करते हैं मुसल्मान औरतों से नफरत करते हैं अवेसी साहब योगाओं को भड़काने और बहकाने के लिए खड़े हुए इसके लाबा उनका और कोई काम नहीं है और दिखिए कि तक बेशरम की करा आवेसी साहब इतने बड़े यह औरंगजेब को मानता है यह औरंगजेब के रूल रेगलेशन को फॉलो करता है दुवाई तो फूट-फूट का सम्मिधान की देते हैं यह संसा दो या पर जो है कोई मांचो ने ने बहुत सिंपल सी बात है अभी थोड़ी दिर पहले भी मेनाशन न्यूस डिबेट पे अगर सम्मिधान मांते हो तो काहि की लिएतना समाना लग दिया विनिफॉर्ण सब्सक्राइब को नागू होने में काहिनी सम्मिधान का फ्रेटम आपके स्कूश मानोगे और इसके इलाव़ा कुछ निए नावए को सभिदान में दो ही आर्टिकल बनाये क्या सम्मिधान के सारे परने में सर्फ गोई आर्टिकल लिखा हुआ एक यह एक सवाल मैं अब्बास अंसारी पर आपसे लेना चाहूंगा अबबास अंसारी जो मुकतार अंसारी के बड़े बेटे हैं फिलाल कासगन जेल में बंद है तो उनका एक बयान है 2022 के चुनाव से पहला वह आपने भी देखा होगा जब वह कहते हैं उसमें कि मैं अखिलेश यादव से बात करके आया हूं और कहके कि सरकार बनने के बाद कम से कम 6 महीने तक ट्रांसवर पोस्टिंग ना करें क्योंकि हिसाब किताब आमने सामने से करना है उसके बाद आज वही अब्बा संसारी पहले हाई आज नयाय की भीग मांग रहा है तो एक कहवत नहीं याद आती है कि सो दिन सुनार का और एक दिन दुहार का जिस गरीब मासुमों के छातियों पर गोलिया इन लोगों ने बरसाई है तो गरीब मासुमों के लैंड को इन लोगों ने ग्राप किया उक्यूपाई किया जिस गरीब की छोटी-छोटी बच्चियों का कन्वर्शन करवाया जिन गरीब महिलाओं हिंदु महिलाओं के आत्रक्त को निर्वस्त रखिया आज आज उनके दिल से जा करके पूछिए कि उनके लिए तो दिवाली हो चुकी होगी आज उत्तर पर्देश को इन्होंने कुन की अश्करे तैबा ने अश्मीर को 1989 से 1991 तक बनाया था वैसे ही अखलेश यादव और और असदुद्यन अवेश्की और कॉंग्रेस के नहत्रत में इतने बड़े-बड़े टेलरिस्टों को रोटी और बोटी दी जा रही थी और यह जो आसू है ना यह मगरमच के आसू है यह जो यह नेता हैं तमाम नेता पूरे विपक्ष की बात करूंगा मैं इसमें आपसे सिर्व वैसी की बात नहीं करूंगा क्योंकि पूरा विपक्ष इस वक्त फूट फूट करो रहा है कि मुक्तार अंसारी आखिरकार कैसे चले गए एक जो है एक संदेश उनके लिए और एक सम्विधान से चल पड़ा है जो लोग भारत के टुकडे करनेक पर इन्शाल्ला के नारे लगाते थे अब उनको भी जेल की सलाखों में डाला जाएगा जो लोग अबजल गुरू के फांसी पर शर्मिन्दा होते थे अब उनको भी जेल में डाला जाएगा और विपक्षि क्योंके अंसू के चक्कर में अब कोई नहीं आने वाला है सबाये दियोबन जमात्यों कि मुसल्मान के इसके इलावा इनके मखरंड के चकर में कोई नहीं आएगा भारत में ऐसे ऐसे दंगईy एझी कोई जगा नहीं है और अनसारी के दू बोचि लशाल तबारक ताला नहीं जाकर लड़ो अल्ला तबारक ताला से इस यहां लड़ने की क्या जरूरत है मुसल्ला बिछाओ जानमाज बिछाओ और लड़ो अल्ला तबारक ताला से हम अल्ला के मैं भी मुसल्मान हूँ और मैं अल्ला की उम्मत में से हूँ रसूल की उम्मत में से तो यह हमारे साथ ही नाजिया इलाई खान जी सुप्रीम कोट की वकील है इन से हमने कई सवाल कुछे मुक्तार अंसारी को लेकर और विपक्ष को लेकर भी तो मीद आपको सारी चीज़े समाज आ गई होंगी कि यह लोग जो है समाज के लिए इस तरीके के जो माफिया है वो स कलंक जो है साफ हुआ है जिस तरीके से इस से पहले अतीक एहमत गया उससे पहले विकास दूबे गया कोई भी हो मेरा कहना यह है कि अपराद का और अपराधी का कोई धर्म और मज़ब नहीं हो सकता और नहीं होता है क्योंकि हर धर्म के हर जाती के लोगों को यह पर कमेंट कर जरूर बताइएगा नमस्कार